What's up guys, welcome to my channel, तो आज हमने करना है, start question number 8 से, तो इससे previous, हम question number 7 तक complete कर चुके हैं, तो exercise 1, 7th class, countdown book का हम कर रहे हैं, chapter number 1, exercise 1 का question number 8, तो question number 8 की statement मैंने यहाँ पे लिख लिए है, question number 8 में दिया गया है, set A और B, A set given है, 0, 2, 4, 6, 8, और set B given है, 1, 3, 5, 7, 9, तो find हमने करना है, A union B and A intersection B, तो पहले हम करते हैं, इसके part 1 का solution, A union B का, तो A union B को find करने के लिए, पहले set A लिखेंगे, set A है, 0, 2, 4, 6, 8, फिर union का sign और set B, 1, 3, 5, 7, 9, अब दो sets के दर्मियान union किस तना find करते हैं, यह दो sets दिये गे हैं, इन दो sets के दर्मियान union, इस तना find करना है, कि इन दोनो sets के elements को arrange करके लिख देना है, जिस तना पहले 0 आता है, फिर हम check करेंगे 1, तो 1 है यहाँ पे, फिर हम check करते हैं, 2, 2 भी है, फिर इसके आगर 10 यहाँ पे नहीं है, तो 9 तक की सारे elements, इन दोनो sets के सारे elements को arrange करके लिख देंगे, तो इसका part number 2, तो students, अब हम करते हैं, इसका part number 2, part number 2 में है A intersection B, तो सेम इसी तरह हम पहले set A लिखेंगे, 2, 0, 2, 4, 6, 8, जहाँ पे यूनियन का sign था U, अब वहाँ पे उल्टा U, य elements यह दिए गए है, 1, 3, 5, 7, और 9, तो अब दो sets के दर्मयान intersection find करना है, intersection इस तरह find करते हैं, कि set A के elements और B के elements, वो elements जो set A में भी हों, और B में भी हों, मतलब यह, कि common elements जो इस set में भी हों, और इस set में भी हों, तो 0 चेक करते हैं, 0 इसमें नहीं है, 2 भी नहीं है, 4 दोनों में नहीं है, 6 भी नहीं है, 8 भी नहीं है, तो इन दोनों के दर्मयान कोई भी common element नहीं है, तो यह क्या हैगा, empty set, यानि कि intersection में वो elements जो इस set में भी हों, और इस में भी हों, यानि कि common elements, तो कोई ऐसा element नहीं है, जो set A में भी है, और B में, ना ही B का कोई ऐसा element है, जो A में म आता है, उनुट एडान चिन है जरे न झालों है।